अंडमान और निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी के दक्षिण पूर्वी भाग में स्थित द्वीपों का एक समूह है। वे एक भारतीय केंद्र शासित प्रदेश हैं और अपनी आश्चर्यजनक प्राकृतिक सुंदरता, समृद्ध जैव विविधता और अद्वितीय सांस्कृतिक विरासत के लिए जाने जाते हैं। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में लगभग पाँच सौ बहत्तर द्वीप हैं, जिनका कुल क्षेत्रफल लगभग आठ हजार दो सौ उनचास वर्ग किलोमीटर है। वे भारत और म्यांमार के तटों के बीच स्थित हैं। उत्तर में अंडमान द्वीप समूह और दक्षिण में निकोबार द्वीप समूह हैं। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर है, जो दक्षिण अंडमान द्वीप पर स्थित है। अंडमान और निकोबार द्वीप विविध प्रकार की वनस्पतियों और जीवों का घर हैं, जिनमें कई स्थानिक और दुर्लभ प्रजातियां भी शामिल हैं। वे अपने हरे भरे उष्णकटिबंधीय वर्षावनों, मूंगा चट्टानों और समुद्री जीवन के लिए जाने जाते हैं। भारत और बर्मा जैव विविधता हॉटस्पॉट का हिस्सा हैं और खारे पानी के मगरमच्छ और डुगोंग जैसी विभिन्न प्रजातियों के लिए एक संरक्षित क्षेत्र हैं। द्वीपों पर विभिन्न मूल जनजातियां निवास करती हैं, जिनमें से कुछ का बाहरी दुनिया से सीमित संपर्क है। भारत सरकार ने उनके अधिकारों और पारंपरिक जीवन शैली की रक्षा के लिए कदम उठाए हैं। प्रमुख स्वदेशी जनजातियों में ग्रेट अंडमानीज, ओंगे, जारवा और सेंटिनलीज शामिल हैं। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के इतिहास में एक काला अध्याय शामिल है, क्योंकि औपनिवेशिक काल के दौरान अंग्रेजों द्वारा उनका उपयोग एक दूरस्थ जेल कॉलोनी के रूप में किया जाता था। विशेष रूप से पोर्ट ब्लेयर में सेलुलर जेल द्वीपों ने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, क्योंकि वे कई स्वतंत्रता सेनानियों के लिए कैद की जगह थे। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह हाल के वर्षों में एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल बन गया है, जो अपने प्राचीन समुद्र तटों, साफ पानी और स्नॉर्कलिंग और स्कूबा डाइविंग जैसी जल क्रीड़ा गतिविधियों के लिए जाना जाता है। हैवलॉक द्वीप, नील द्वीप और राधानगर बीच द्वीप समूह के कुछ शीर्ष पर्यटन स्थल हैं। द्वीपों तक हवाई और समुद्र मार्ग से पहुंचा जा सकता है। पोर्ट ब्लेयर में वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा मुख्य हवाई अड्डा है, जो मुख्य भूमि भारत से नियमित उड़ानें प्रदान करता है। नियमित यात्री और मालवाहक जहाज भी द्वीपों को मुख्य भूमि से जोड़ते हैं। जीवंत मूंगा चट्टानों और रंगीन मछलियों, कछुओं और अन्य सहित विविध समुद्री जीवन की उपस्थिति के कारण द्वीप स्कूबा डाइविंग और स्नॉर्कलिंग के लिए उत्कृष्ट अवसर प्रदान करते हैं। महात्मा गांधी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान समुद्री प्रेमियों के लिए एक लोकप्रिय गंतव्य है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह एक निर्दिष्ट बायोस्फीयर रिजर्व है और उनके अद्वितीय पारिस्थितिकी तंत्र को संरक्षित करने और लुप्तप्राय प्रजातियों की रक्षा के लिए प्रयास किए जाते हैं। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह प्राकृतिक सुंदरता, रोमांच, इतिहास और सांस्कृतिक विविधता का मिश्रण पेश करते हैं, जो उन्हें यात्रियों और प्रकृति प्रेमियों के लिए एक अद्वितीय और आकर्षक गंतव्य बनाता।